दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वर्टसप के पांच पूल अपकमिंग लेटेस्ट फीचर के बारे में और ये फीचर दोस्तो हमें 2019 में मिलने वाले हैं दोस्तों ये feature बहुती ज़़ा जबदस्त होने वाले हैं और यहाँ पर ये feature जहाँ मैं मिलेंगे WhatsApp में तो हमारा WhatsApp experience जो है वो बहुती ज़़ा कमाल का होने वाला है तो जानने के लिए इस वीडियो को सुझ लिग लाख तक देखते रहिए में नाम है दीपक और डिकटेक हिंदी की इस वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों ये वीडियो बहुती कमाल की होने वाली है तो इस वीडियो को लाइक कर देजेगा जोस्तो अगर आप हमारे चनल पे नए आए हैं तो हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लिजे और वेल आइकन को भी दवा लिजे ताकि हमारे लेटेस्ट एक्नोलजी वीडियो की सबी नोटस न आपको मिलते रहे तो चलिए दोस्तो आप बिना टाइम को वाई सुदू करते हैं दोस्तो हम बात करें वर्टसप के पांच अपकमिंग फीचर के बारे में तो यहाँ पर पहला जो फीचर है वो है वर्टसप सिक्योरिटी को लेकर दोस्तो अभी तक हम WhatsApp security के लिए third party application का use करते थे जहाँ पर दोस्तो हम fingerprint log या फिर pattern log या फिर दोस्तो यहाँ पर हम face ID log लगा लेते थे लेकिन यहाँ पर दोस्तो हमें WhatsApp की तरब से कोई भी security नहीं मिलती थी अब WhatsApp एक नया feature लेकर आने वाला है जहाँ पर दोस्तो हमें WhatsApp की तरब से security मिल जाएगी और माँ WhatsApp experience और भी ज्यादा secure हो जाएगा यहाँ पर दोस्तो WhatsApp की तरब से हमें face ID log और यहाँ पर fingerprint log मिलने वाला है लेकिन दोस्तो यहाँ पर हम उमीद लगाते हैं कि जल्द ही यह feature जो हमें मिल जाएगा दोस्तो WhatsApp के second upcoming feature के बारे में बात करें तो वो है दोस्तो WhatsApp का dark mode feature जिसका दोस्तो हम बहुत time से यहाँ पर wait कर रहते हैं लेकिन अभी तक यह feature हमें नहीं मिला है यहाँ पर दोस्तो WhatsApp का जो dark mode feature है इसमें दोस्तो हमें पूरा WhatsApp जो है black मिलने वाला है मतलब WhatsApp को हम जो है रात में बहुती आराम से यूज़ कर पाएंगे हमें अपनी brightness को भी कम नहीं करना पड़ेगा यहाँ पर सब कुछ हमें black मिलने वाला है और यह feature दोस्तो बहुत साई social media application में बहुत पहले आ चुका है लेकिन WhatsApp में फीचर अभी तक नहीं आया था अब देखते हैं फीचर कब तक आता है इसका भी दोस्तो हमें wait तो करना ही पड़ेगा दोस्तो WhatsApp के third upcoming feature के बाब में बात करें तो वो है दोस्तो 3D Touch WhatsApp पर दोस्तो जब भी हम किसी का status देखते थे तो उसे दोस्तो हमारे footprint मिल जाते थे उसे पते चल जाता था कि हमने जो है उसका status देखा है लेकिन दोस्तो यहाँ पर एक वो नया feature मिलने वाला है जो की है 3D Touch भी उपर सो हो जाता है और दोस्तो उसे पता भी नहीं चलेगा कि हमने जो है उसका status देखा है तो कुछ इस तरीकर फीचर हमें मिलने वाला है तो देखते हैं आप यह feature भी हमें कब तक मिल पाता है दोस्तो WhatsApp के fourth upcoming feature के बारें बात करें तो वो होगा दोस्तो audio preview मतलब यहाँ दोस्तो अगर हम WhatsApp पर किसी को भी audio record करके send करते थे तो वहाँ पर दोस्तो हमें preview नहीं मिलता था सीधे ही दोस्तो वो audio file जो है send हो जाती थी लेकिन दोस्तो यहाँ पर आप जो है नए feature में हम जो है audio का preview सुन पाएंगे उसके बाद दोस्तो उसे send कर पाएंगे तो यह नए feature भी हमें जल्द ही WhatsApp में मिलने वाला है दोस्तो WhatsApp के 5th upcoming feature के बारें बात करें तो यह है दोस्तो more stickers दोस्तो अभी तक हम stickers डाउनलोड करने के लिए WhatsApp में जो पहले से sticker दिये गए हैं उन्हें download करते हैं या फिर दूस्तो प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं लेकिन अब जो है द WhatsApp में मिलने वाला है देखते हैं दोस्तों अब यह सभी फीचर जो है 2019 में कब तक हमें मिल पाते हैं दोस्तों जो उमीद है आपको वीडियो पसंद आएगी तो इस वीडियो को लाइक को सेर कर दिजिएगा और चनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा तो च लेहिन बंदे मात्रम